जय हिंद प्यारे भाइयों, मैं हूं आर विशाल और मैं आपके लिए लेकर आया हूं दीपावली की बहुत बड़ी खुशखबरी। हमारे सारे स्टूडेंट जो C D S, F CAT, T A की तैयारी करने वाले लोग हैं, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो हमारी ऑफलाइन की एक साल की फीस पचास हज़ार रुपया हुआ करती थी, इसमें सीधे सीधे दस हज़ार रुपये का एक बहुत बड़ा डिस्काउंट है। तो मैं कह रहा हूँ लूट सको तो लूट लो, क्योंकि ये मौका दोबारा फिर नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको AFCAT exam को क्वालिफाई करने की तीन महीने की प्रॉपर Strategy बताता हूँ। आपको पता है कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं अक्टूबर के लास्ट में। अब अक्टूबर का लास्ट मतलब अक्टूबर को ख़त्म कर देता हूँ, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब में आपका एग्ज़ाम होना है तीन महीने। अब क्या ये तीन महीने आपके लिए सफिशियंट टाइम है? किसके लिए सफिशियंट टाइम है? आपका क्या Strategy होनी चाहिए इस एग्ज़ाम को पास करने की? AFCAT exam कैसा एग्ज़ाम है और इसमें कितनी मेहनत करनी है, कितना पढ़ना है, सब कुछ बहुत इत्मीनान से मैं आपको आपके बीच रखने वाला हूं। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और कंटिन्यू इस चीज़ को ढंग से समझें, क्योंकि आपको पता है कि जानकारी का होना और परीक्षा का पास करना ये दोनों बेहद अलग-अलग बातें हैं। और परीक्षा पास करने की सबसे इंपॉर्टेंट Strategy है, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो तो बगल से निकल चलो। तो आइए देखते हैं। पहले तो AFCAT exam को के बारे में आपको मैं ब्रीफ करता हूं। भाई क्या है ये एग्जाम की कंडक्टिंग बॉडी क्या है? Indian Air Force. Indian Air Force का एग्जाम है। AFCAT फुल फॉर्म क्या है? Air Force common admission test. Post क्या क्या है? फ्लाइंग ब्रांच है, ground duty, ground duty technical and non technical. Frequency आपको पता है साल में दो बार एग्जाम होना है। एग्जाम का जो लेवल है वो नेशनल है, मतलब हिंदुस्तान भर में एक दिन में एग्जाम होगा पूरे भारत का। अच्छा, अगला क्या, एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन, और एग्जाम का मोड भी मेरे भाई ऑनलाइन है। आगे आ देखिए, अब एज आपको पता है बीस से चौबीस और ग्राउंड टेक्निकल बीस से छब्बीस, ये एज का क्राइटेरिया है। बाकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये आपके सामने स्क्रीनशॉट ले लें आप, ये आपको आ, मतलब अच्छे से पता होना चाहिए। मैं आज सीधे सीधे Strategy डिस्कस करने वाला हूँ। AFCAT के सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है? एक रिटन एग्जाम होगा, एक एफएसबी होगा, इंटरव्यू, और लास्ट में क्या होगा आपका मेडिकल टेस्ट होगा। AFCAT का जो एज लिमिट है मैंने आपको बता दिया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होना चाहिए, नेशनलिटी आपकी इंडियन है। अब क्वेश्चन पेपर क्या है मेरे भाई, सौ सवाल का एक पेपर होने वाला है, दो घंटे में ऑनलाइन मोड है पेपर का, और तीन सौ प्रश्नों का पेपर है, हाँ सॉरी तीन सौ मार्क्स का पेपर है। आएगा क्या क्या, तो वर्बल एबिलिटी पहले जीए आपका जनरल अवेयरनेस मतलब जीएस है, वर्बल एबिलिटी इन इंग्लिश है, न्यूमरल एबिलिटी है, मिलिट्री एप्टीट्यूड टेस्ट एंड रीजनिंग है। It means कि सीधा सीधा मोटा मोटी भाषा में कह दें तो जीएस है, दूसरा आपका इंग्लिश है, मैथ्स रीजनिंग है, सीधी सीधी बात है।
अब देखिए अगली चीज़ हम लोग डिस्कस करते हैं कि आ, कैसे candidate will receive three marks for correct. Obviously बात है सौ सवाल पे तीन सौ नंबर, तो ये कौन सी बताने की बात है। माइनस मार्किंग है, यस माइनस मार्किंग है। अब मैं आपको ये डिस्कस करना चाहता हूँ, ये सिलेबस है मैथ्स का, MKC मैथ्स की जो किताब है हमारी बहुत बेस्ट किताब है दोस्तों। अगर आप वास्तव में AFCAT, C D S, C A P M, मैं तीनों एग्जाम की बात कर रहा हूँ, या डिफेंस का कोई भी एग्जाम अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपके लिए किताब, अगर किताब सिलेक्शन की बात आती है और आपको पता है किताबों का सिलेक्शन कितना इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, और ये तो आप जानते हैं ना कि हम हमेशा गलती कर देते हैं, अपनी जान की दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, मोहब्बत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। तो ये बात हर जगह लग जाती है कि मतलब होकर मजबूर उसने मुझको भुलाया होगा, भूल कर दवा जान जहर को खाया होगा। तो मेरे भाई अगर आपने अच्छी किताबों का सिलेक्शन नहीं किया है तो ऑब्वियस सी बात है जिसे आप दवा समझ रहे हैं वो आपके लिए जहर का काम करेगा, ये फैक्ट है। हमारी किताबें बहुत बेस्ट किताबें हैं, आप MKC में पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं फिर भी आप इन किताबों को अगर कायदे से घर मंगा के पढ़ते हैं तो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं आता हूँ अपनी Strategy पर कि आखिरकार Strategy हमारी क्या होगी। तो देखिए तीन महीने का पूरा प्लान है। देखिए अभी हमारे पास पूरा का पूरा नवंबर है, पूरा का पूरा दिसंबर है और पूरा का पूरा जैन है, मतलब कुल मिला के तीस तिहाई नब्बे दिन हमारे पास है, नब्बे दिन। अब ये नब्बे दिन में हम अपनी पढ़ाई को कैसे उस लेवल तक ले जा सकते हैं जिसमें हम सेलेक्ट हो जाएं। तो पहला तो आप अपनी पढ़ाई का जो जो फ्रीक्वेंसी है, अब आपको पता है कि कोई भी कंपटीशन की तैयारी करने वाला बच्चा बारह से पंद्रह घंटा लगातार छः महीने नहीं पढ़ सकता, लेकिन अगर मैं लास्ट के लास्ट के पच्चीस से तीस दिन की बात करूं तो लास्ट के पच्चीस से तीस दिन में आपको पढ़ना चाहिए कम से कम पंद्रह घंटा। कितना पढ़ना चाहिए भाई? पंद्रह घंटा। लेकिन अभी फिलहाल में आपकी पढ़ाई कितनी होनी चाहिए? तो आठ से दस घंटा अगर आप स्टडी नहीं कर रहे हैं एट प्रेजेंट, तो फिर मैं चाहे लाख गला फाड़ूं लेकिन कुछ होने वाला नहीं है। साथ ही साथ अगर हम सिलेबस वाइज, पहली चीज़ क्लियर हो गई कि आपकी पढ़ाई में सबसे पहली चीज़ क्या है, इधर आपको आठ से दस घंटे पढ़ाई करना है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग क्या है मेरे भाई, हर एक सब्जेक्ट को, हर एक सब्जेक्ट को वेटेज के हिसाब से प्रॉपर टाइम देना है। मतलब चाहे वो आपका इंग्लिश है, चाहे वो आपका मैथ्स है, चाहे वो आपका रीजनिंग है, इन सारे सब्जेक्ट के साथ जीएस आपका आ गया, इनको प्रॉपर आप टाइम दीजिए, सबके लिए टाइम बांटिए। और एक चीज़, और एक चीज़ दोस्तों, अपनी Strategy को, अपनी प्लानिंग को, अब यहाँ से मैं चाहता हूँ कि आपका जो प्लान होना चाहिए वो वीकली हो जाए। अब मंथली तो कर नहीं सकते, आप वीकली प्लान तैयार करिए कि भाई मुझे, मुझे अब वीकली प्लान तैयार कीजिए कि मुझे अब हफ्ते हफ्ते में कितना सिलेबस कवर करना है, और सबको बांट दीजिए कि मुझे मैथ्स का इतना पोर्शन इस हफ्ते कंप्लीट करना है, रीजनिंग का इतना पोर्शन कंप्लीट करना है, इंग्लिश का इतना पोर्शन कंप्लीट करना है। मतलब आपका प्लान वीकली तो रहे ही, लेकिन आप इसको डेली वॉच भी करिए, आप इसको डेली वॉच भी करिए कि जो आपने टारगेट सेट किया है, क्या उसका जो वीकली आपने सिस्टम बनाया है, क्या हफ्ते में वो काम पूरा हो पाएगा कि नहीं। क्योंकि आप जानते हैं ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा धोखा इंसान खुद को ही देता है। जब आप हफ्ते भर बाद देखेंगे यार कुछ हुआ नहीं, काम छूट गया, तो फिर आप उसको छोड़ देंगे। तो आप अपने आप को प्रतिदिन देखें, प्लान वीकली बनाएं कि एक हफ्ते में इतना ख़त्म करना है, लेकिन वॉच आप अपने आप को पर डे करते जाएं। अच्छा, तीसरी बात क्या है भाई? तीसरी बात यह है कि आप पी वाई क्यूज, अब यहाँ आप कहेंगे सर ये तो ऑनलाइन मोड का एग्जाम है, फिर भी पी वाई क्यूज का मतलब जो प्रैक्टिस सेट है, मतलब मैक्सिमम आपको प्रैक्टिस सेट लगाते चलना है, प्रैक्टिस सेट लगाते चलना है। और अगली बात क्या है कि सीबीटी फॉर्मेट में आपको प्रॉपर प्रैक्टिस करनी है। प्रॉपर प्रैक्टिस कम से कम 30 से 50 पेपर आपको सॉल्व करना है। अगर ये आपने कर लिया, अगर ये आपने कर लिया तो आपको कभी भी कोई फेल नहीं कर सकता। मतलब चार चीज़ें, अपना वीकली प्लान सेट कर लीजिए, डेली उस पर वॉचिंग करते रहिए, पी वाई क्यू का मतलब प्रैक्टिस सेट को प्रॉपर तरीके से लगाइए और सीबीटी की प्रैक्टिस करिए। तो भाई अगर ये आपने चार काम कर दिया तो आपको दुनिया की कोई ताकत फेल नहीं कर सकती। उम्मीद करता हूं कि जो मैंने AFCAT के लिए छोटी सी Strategy बताई, देखो यार एक चीज़ समझो, पैदावार के लिए ज़मीन का उर्वर होना बहुत ज़रूरी है। मैं लाख यहाँ से कुछ कर लूँ, भाई किसान कितना ही बढ़िया क्यों ना हो, उसके पास नंबर एक का बीज, खाद, पानी, सिंचाई, गुड़ाई की सारी व्यवस्था क्यों ना हो, लेकिन अगर ज़मीन ऊसर होगी तो क्या ही कर लेगा। तो मेरा कहना यह है दोस्तों कि पैदावार के लिए ज़मीन का उर्वर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपने आप को समझते हैं कि आप, आपके माँ बाप आपकी तरफ उम्मीद भरी नज़रों से देख रहे हैं, देखिए कंपटीशन को क्वालिफाई करने का दो ही रास्ता है, एक है अभाव, दूसरा है प्रभाव। या तो आप अभाव में फोड़ते हैं या तो आप प्रभाव में फोड़ते हैं। दोनों में से कोई एक चीज़ अगर आपके अंदर है तो आप पक्का ही कंपटीशन क्रैक कर देंगे, इसमें कोई शक नहीं है। बस इस चीज़ को अगर आपने फॉलो किया तो इस, इस बार नंबर आपका है। जय हिंद प्यारे भाइयों।